नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अकाश वेलकम तू प्लांट के गीवर आज मैं अपने गार्डन का एक व्लॉग वीडियो लेकर आया हूँ और इसमें मैं काफी कुछ कवर करने वाला हूँ तो आज मैंने अपने गार्डन में बहुत सारी वेजिटेबल्स के सीड ग्रो किये हैं और यह सीड मुझे गिफ्ट में मिले हैं यह सीड मुझे दिये हैं और आजजी काटनर ने वैसे तो आप सब उनको जानते ही होंगे वो भी terrace gardening करते हैं terrace पर बहुत सारी vegetables ग्रो करते हैं vegetables ग्रो करने में वो expert हैं और मैंने तो कुछ ही vegetable में अपने garden में ग्रो करता हूँ काफी दिनों से मैं सोच रहा था कि seeds लाओं अपनी local seed shop से लेकिन अपनी काहियत की वज़े से मैं नहीं जा पा रहा था तो उन्हेंने finally मुझे gift में ही काफी अच्छी quality के seeds जो हैं वो send किये हैं ये benda इसे हिंदी में bendy कहते हैं English में lady finger कहते हैं और तो देख सकते हैं काफी अच्छे seeds हैं और एक दो दिन पहले ये वीडियो में शूट किया था और आज उसमें चुटी चुटी सी growth भी आने लगी थी वो मैं किसी और वीडियो में आपके सार शेयर करूंगा तो ये टब जो आप देख रहें ये टब भी काफी सस्ते में मैंने 2-3 साल पहले grow किया था मतलब 2-3 साल पहले purchase किया था 100 टूपीस में मुझे मिले थे और इनी में मैं extra vegetables को grow करता हूँ तो अगर आप भी vegetable वगरा grow करते हैं तो इस साके tub purchase कर सकते हैं ये black nursery pot purchase करते हैं कर सकते हैं इसके अलबा grow back भी अप market में काफी अच्छी quality के reasonable price पर मिल जाते हैं तो वो भी purchase कर सकते हैं और ये बेचाली इससे जो है हिंदी में कहते हैं boy और boy कहते हैं English में फिलाल मुझे नाम नहीं आदा रहा है तो इसे भी मैं फिलाल इसी container में काफी सारे seed को grow कर रहा हूँ उसके बाद जब ये अच्छे से grow हो जाएंगे तो नीचे जमीन पर भी मेरे पास थोड़ा बहुत space है तो वहां पर मैं grow कर दूंगा घर के बाहर भी थोड़ा बहुत space है वहां पर मैं इन्हें transplant कर दूंगा और अपने neighbor को भी कुछ पोधे दे दूंगा क्योंकि जब हम दूसे कर साथ share करते हैं तो वैसे भी हमें मतलब मुझे harvesting का भी वीडियो मिल जाएगा और थोड़े बहुत सबजियां भी time temper as a gift उनलोगों से मिल जाएंगी तो seed तो मैंने जो है वो एक दो seed जो जमीन पर grow होने वाली थी वो मैंने अपने neighbors के साथ share कर लिया है और तो result भी मैं कुछ दिने बात आपके साथ share करूँगा और ये गंगूरा इसके बारे में मुझे कोई भी idea नहीं है और से पहले भी मैंने grow किया था और उस time बहुत जाद गर्मी हो रही थी तो उस पे जो है वो insect का attack हो गया था मैंने काफी बार spray किया और उसके बाद मैंने फिर उससे हटा दिया था क्योंकि इतना जादा spray करने के बाद वो खाने लायक बचा ही नहीं था तो फिलाल इस time मैं grow कर रहा हूँ और इसका सही time क्या होता है वो भी आप मुझे comment करके बता सकते हैं मुझे इसका फिलाल कोई idea नहीं है और यह पालक आप इस time grow कर सकते हैं और इस पर मैंने आज ही चेक किया था शाम को पानी डाला था तो चेक किया था तो इसमें नही नही growth भी आने लगी है तो दो-तीन दिनों में मैं आपके साथ update share करूँगा अभी तो फिलाल यह तीसरा दिन था और पांस साथ दिनों में मैं आपको इसका result share करूँगा यह पत्ते वाली सब्जिया होती है वो असानी से कुछी दिनों में grow हो जाती है और यह थोटा है इसे और इसे मैं इससे स्प्रिंकल कर दे रहा हूं यह तो बहुत ही असानी से grow हो जाती है और लगबग 25-60 डेस में आप इसकी पहली harvesting भी ले सकते हैं तो सभी seed को grow करने के बाद मैं अच्छे से watering कर दे रहा हूं और तो यह vegetable आप भी लाकर जो है grow कर सकते हैं पत्ते वाली सबजियों के लिए shallow pot भी कापी अच्छे होते हैं इस quality के grow bag भी shallow वाले मिलते हैं इसके लवा टब बगर भी आप purchase करके उनमें भी फिलहाल grow कर सकते हैं तो अच्छे से मैं watering कर दे रहा हूं पहली बार आपको अच्छे से watering करने चाहिए अगर आप watering में थोड़ इसे साड़े पांच तक की धूप इसमें अच्छे से आती है और ये और red थोटा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा shallow है देख सकते हैं तो इसमें इसी तरह की leafy vegetable ही मैं grow कर सकता हूं तो इससे पहले भी चौराई वाला जो वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था वो मैंने इसी में grow किया था और बहुत ही बढ़िया मुझे इस container में चौराई का result देखने को मिला था तो आप भी चौराई ज़रूर grow करिएगा छोटे से छोटे shallow container में grow हो जाता है और seed भी बहुत ही असानी से जो है वो market में चौराई के मिल जाते हैं इसके अलबाए ये कुछ seed जिन इनकी तैयार करनी परती है उन्हें मैं इस तागे चोटे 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 continuous में grow कर रहा हूं जैसे कि ये चीली हो गया टामेटो हो गया तो इस ताइम मार्केट में टामेटो भी काफी महंगे हैं तो मैंने सुचा कि इस बार पहले ही grow कर लेता हूं और टामाटर तो आप जो market से जो करेले लाते हैं वो कई बार पके हुए रहते हैं तो उसके भी सीड हमें मिल जाते हैं और लौकी कदू इनके भी सीड जो market से आते हैं अगर वो पके हुए हो तो उससे आप ट्राइ कर सकते हैं सिम्ला मेच के भी सीड इस सिता से हमें मिल जाते हैं और अगर आप नारी को अगर एक लीफ नोट के साथ मिटी में दबा देते हैं तो वो भी असानी से ग्रो हो जाता है तो ये फिलहार तमाटर या फी मिर्च की ही बीच है फिलहार मैंने भी देखा नहीं है अब अभी जिब मैं वीडियो वाइस ओवर कर रहा हूं तो मैंने नहीं देखा है और इसक मार्केट में देखा पर हमारे इसकी कभी सबजी बनीं नहीं तो इसका नाम फिलाल हिंदी में एसे क्या केते हैं मुझे याद नहीं आरा है और जो जितने भी सीट मैंने लगा दी है सभी में मैं अच्छे से वाटरिंग कर रहा हूँ और जहां पर जहां पर मैंने इन कंटेनर को रखा यहां पर भी चार से पांच गंटी की दूप आती है और अच्छे और इतनी डाइम तो वैसे भी बारिश का सीजन है बारिश तो यहां ग्रो कर लेता हूं तो काफी सारे सीड उन्हें ने मुझे गिफ्ट दिये थे तो मुझे तो बहुत पसंद आया और यह जो आप देख रहे हैं यह सेम के हैं सेम की भी उन्हें ने दो तरीके की बीच जो है वो दिये थे और कुछ सीड मैंने अपने नेबर को दिया था तो उन्हें जमीर पर ग्रो कर लिया था और मैं फिलहाल इस कंटेनर में ग्रो करा हूं अगर यह ग्रो हो जाता है तो मैं तो इसे जमीर पर ही देने वाला हूं जमीर है तो उसका भी फायदा उठाना ही चाहीए So I hope कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कीजेगा और अगर आपने अभी तक में चांग को सस्क्राइब ना क्या हो तो ज़रूर कीजेगा तो चलिए मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए हैपी गाड़ने